गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग लेसन नंबर 2.1 Invictus का लेसन करेंगे। Today will be doing Invictus. Invictus का मतलब है अनकॉन्करेबल, मतलब जिसको हराया नहीं जा सकता। ओके, Invictus का मतलब है अनकॉन्करेबल या जिसको हराया नहीं जा सकता। अभी ये जो वार्मिंग अप एक्सरसाइज है उसमें आपको इंट्रोस्पेक्ट करना है। इधर लिखा है let's introspect. Introspect का मतलब क्या है? Examine one's own thoughts and feelings, अपने खुद के विचारों और फीलिंग्स को जांचना। मतलब जब तुम कोई सिचुएशन में हो तो उसमें उस समय तुम्हारे मन में क्या गुजरता है। ओके, तो let us introspect. Think and respond with yes और no. When you are faced with a very serious problem or some grave danger, what do you experience? इस क्वेश्चन का मतलब क्या है कि जब तुम कोई बहुत ही गंभीर परिस्थिति में पहुंच जाते हो या बहुत ही कोई खतरनाक सिचुएशन में आ जाते हो तो तुम क्या एक्सपीरियंस करते हो, क्या अनुभव करते हो। ठीक है, एक्सपीरियंस मतलब अनुभव। हम लोग सबके जिंदगी में अनुभव, बहुत सारे टाइप के अनुभव होते हैं। तो जब when we are faced with a very serious problem, यानी कि बहुत ही गंभीर परिस्थिति या कोई बहुत ही भयानक सिचुएशन में हम पहुंच जाते हैं तो हम लोग क्या फील करते हैं? ज्यादातर हम तो बहुत ही डर जाते हैं। फिर हमको लगता है अरे हेल्पलेसनेस हो जाता है, मतलब अरे अभी क्या करें, अभी क्या इससे सोल्यूशन क्या है, इससे बाहर कैसे निकले, you know. Panic, panic का मतलब क्या है? अचानक से डर लगना। फिर wishing you were never born, मतलब कभी कभी कोई कोई सिचुएशन में हमको ऐसा लगता है काश मैं पैदा ही नहीं हुआ होता तो मुझे ये सब तकलीफ होती ही नहीं थी। फिर होपलेसनेस, होपलेसनेस मतलब उम्मीद ही नहीं रही, उम्मीद छूट जाती है। हेल्पलेसनेस मतलब कोई सहायता करने की कोई उम्मीद ही नहीं रहती, ऐसा एक सिचुएशन आ जाता है कभी कभी। नो इमोशन, हम में से कई लोग ऐसे हैं जिनको कोई इमोशन ही फील नहीं होता, मतलब अच्छा हुआ तो भी उनको कुछ नहीं फर्क गिरता, बुरा हुआ तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, बहुत कठोर दिल के रहते हैं। फिर कामनेस एंड कंपोजर, कामनेस मतलब शांत एकदम, मतलब चलो हो गया, अभी सोच के कैसे हम इसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं, ऐसा एक सिचुएशन। फिर विलिंगनेस टू टैकल it, मतलब चलो अभी ये सिचुएशन हो गया, अभी इसको हम इसका सोल्यूशन कैसे निकालें, that is willingness to tackle it. कैसे? एक तो कामनेस मतलब शांति से बैठ के, दूसरा विलिंगनेस टू टैकल it मतलब उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालने के लिए। ये है हमारे फीलिंग्स जो हम फील करते हैं। हम में से हर जन अलग अलग टाइप के फीलिंग फील करते हैं, तो आप क्या फील करते हो वो इस बॉक्स में आप लिख देना, येस और नो। ठीक है, अभी आपके रिएक्शन क्या होते हैं? कई हम लोग रिएक्ट भी तो करते हैं ना, मतलब अभी कोई सिचुएशन आ गया, ऐसा हेल्पलेस सिचुएशन, बहुत ही डेंजरस सिचुएशन आ गया, तो आप रिएक्ट कैसे करोगे? कई कई हम में से कई लोग भी break down and cry. Break down and cry का मतलब है हम लोग टूट के टूट जाते हैं, मतलब टूटना बोलते हैं ना, हमारा दिल टूट जाता है, हम रोने बैठ जाते हैं, ठीक है। रन अवे एंड हाइड, हम में से कई लोग सिचुएशन से भाग जाते हैं और छुपने की कोशिश करते हैं। हम लोग instead of facing the situation, facing the problem, हम लोग भाग के छुपने की कोशिश करते हैं। फिर हम में से कई लोग pray to God, in the sense we look to God for help, हम परमेश्वर की ओर देखते हैं मदद के लिए। हम में से कई लोग, फिर हम में से कई लोग दूसरों की मदद मांगते हैं, ask for help, we ask others for help, हम में से कई लोग। फिर बिल्डअप करेज, चलो अभी सिचुएशन ऐसा आ गया है, हिम्मत बांधो, that is build up courage. हाँ, take it as a challenge. हम में से कई बहुत ही ब्रेव होते हैं, हिम्मत वाले होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, हम इसको चैलेंज जैसे लेते हैं, we take it as a challenge and we try to find a solution. So you have to find out what kind of person you are. ठीक है, इंट्रोस्पेक्शन का मतलब क्या है, मैंने कहा था examining one's own thoughts and feelings, तुम्हारे विचार और तुम्हारी फीलिंग्स क्या है उसके बेसिस में तुम इसको येस और नो करके भरो। ओके, अभी तुम्हें write about your feelings and reactions, ये जो तुमने और फीलिंग्स और रिएक्शंस में येस लिखे हैं, अभी उसके बारे में आप 4-5 लाइन लिखो। कैसे लिखोगे? You may describe your feelings and reactions using other words than those given. जरूरत नहीं कि आप ये यूज कीजिए, आप कोई भी यूज करके 4-5 लाइन लिख सकते हैं। जैसे आप लिख सकते हो कि when I was faced with a very difficult situation and I had no hope, I felt very helpless, but then I decided to tackle the situation. So I prayed to God to send me some help and I built up my courage, took it up as a challenge and faced the situation and I won over the situation. तो ऐसा कोई लाइंस में आप अपने फीलिंग्स और रिएक्शंस के बारे में 4-5 लाइन में लिखो। ओके, अभी यहाँ क्वेश्चन नंबर 2 हम देख रहे हैं यहाँ, guess what the following symbolize and match the pairs. अभी यहाँ मैचिंग के लिए हमें कहा गया है। अभी ए टॉल माउंटेन, आप जब एक टॉल माउंटेन देखते हो तो आपके मन में क्या विचार आते हैं? बहुत ही बड़ा पहाड़। पहाड़ को क्या हम हिला सकते हैं? नहीं। पहाड़ is a very strong thing that you know when we look at a mountain we see strength, correct? We see strength, we see something that cannot be moved. So इसमें जो ऑप्शन है उसमें से कौन सा ऑप्शन इसको फिट होता है? स्ट्रेंथ और firmness. Okay, a tall mountain is compared to strength और फर्मनेस। अभी नेक्स्ट एक डार्क नाइट, डार्क नाइट एक काली रात। कोई कोई रात हमको दूसरे रातों से ज्यादा काली लगती है, उसका मतलब क्या है? बहुत ही मतलब बहुत ही कभी कभी किसी का डेथ हो जाता है, या सपोज कभी कोई एग्जाम में हम फेल हो जाते हैं, या तो हमको किसी ने कुछ बहुत ही ज़्यादा डांट दिया, या हमारे बेस्ट फ्रेंड से हमारा झगड़ा हो गया, तो वो रात बहुत ही मुश्किल से गुजरती है, ठीक है। तो उस टाइम हम लोग बहुत ही परेशान हो जाते हैं। तो अ डार्क नाइट क्या बताती है? A deep distress, deep distress, बहुत परेशानी, मतलब मन में परेशानी। फिर अ रोज, अ रोज क्या बताती है? रोज सुंदरता, सबसे बोलते हैं रोज सबसे सुंदर फूल है, तो क्या दिखाती है रोज? ब्यूटी। फिर सनराइज, सनराइज क्या है? नई दिन, एक नया दिन, एक डार्क नाइट के बाद सुबह क्या होता है? उजाला होता है। तो सनराइज मतलब क्या बताता है? एक नई उम्मीद, उम्मीद मतलब होप, होप is उम्मीद। तो सनराइज क्या बताता है? एक नई दिन, एक नई उम्मीद। Okay, a flying bird, a flying bird क्या बताता है? एक उड़ती हुई पक्षी हम जब आसमान में देखते हैं तो हमारे मन में क्या आता है? वाह, कितना ऊंचा उड़ रहा है, कितना फ्री है, है ना। हमको लगता है कभी हम भी उड़ सके काश। तो वो क्या सिग्निफाई करता है? A flying bird signifies freedom. Then thunder, अभी बारिश के दिन बहुत बादल गरजते हैं, तो कभी कभी कोई हमको जोर से चिल्लाता है तो हमको कैसे लगता है कितना गरज रहा है बादल के जैसा। क्या क्या सिग्निफाई करता है थंडर? एंगर। ओके, ठीक है। चलो अभी हम ये Invictus जो लेसन है उसको हम पढ़ेंगे आज। मतलब ये Invictus एक लेसन एक विलियम अर्नेस्ट हेनली करके एक पोएट ने लिखा था, ठीक है। शायद ये पोएट एक कैप्टन था, शिप का कैप्टन, क्योंकि जैसे हम ये poem पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि उसने लास्ट में वर्ड यूज किया है कैप्टन और मास्टर। ये मास्टर और कैप्टन यूजुअली शिप का जो कैप्टन है उसके लिए ये वर्ड्स यूज किए जाते हैं, मास्टर और कैप्टन। तो शायद ये शिप का कैप्टन था जिसकी वजह से उसने ऐसा एक poem लिखा। तो अभी हम यहाँ से शुरू करते हैं। Invictus का मतलब क्या है? अनकॉन्कर्ड। अनकॉन्कर्ड मतलब जिसको हराया नहीं जा सकता। कॉन्कर मतलब क्या? जैसे कोई एक देश दूसरे लड़ाई में जब दो देश एक दूसरे के साथ लड़ते हैं तो क्या होता है? एक देश दूसरे देश को कॉन्कर करता है। कॉन्कर मतलब उसके ऊपर जीतता है। तो अनकॉन्कर्ड का मतलब क्या हुआ? जिसके ऊपर जीता नहीं जा सकता। ओके, Invictus मतलब अनकॉन्कर्ड। चलो, out of the night that covers me, मतलब ये जो रात जो मुझे ये कवर की हुई है, मतलब मेरे को जैसे हम बेडशीट कवर करते हैं वैसे रात ने उसको कवर करके रखा है, ठीक है। Black as the pit from pole to pole. Pit मतलब जो हम लोग खड्डा खोदते हैं उसको पिट बोलते हैं। जो पिट के अंदर देखोगे तो कैसा अंधेरा ही रहता है ना, तो वैसे ही रात का अंधेरा काला है, एक खड्डे जैसा। फ्रॉम पोल टू पोल मतलब बहुत, मतलब ऐसा लगता है कि खत्म ही नहीं होगा, बहुत ही लंबा रात, बहुत ही लंबी रात है। फ्रॉम पोल टू पोल मतलब बहुत ही लंबी रात है, ठीक है। I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. मैं जो भी देवी देवता है, जो भी देवता है वो बोल रहा है, उसको मैं धन्यवाद देता हूं मेरे ये अनकॉन्करेबल सोल के लिए। सोल का मतलब क्या है? सोल जो वो पार्ट है हमारे बॉडी का जो मरता नहीं है, ओके। जब हम मर जाते हैं तो हमारा जो सोल है हमारे बॉडी को से निकल जाता है, और soul never dies, okay, soul never dies. So that's why he has used the term unconquerable here. मतलब ये जो सोल को कोई के ऊपर कोई जीत नहीं पा सकता, क्यों? और उसके लिए वो किसको धन्यवाद दे रहा है? Is thanking the gods, कि उसका उन्होंने सोल ऐसा बनाया है जिसके ऊपर और कोई जीत नहीं पा सकता, ओके। तो इधर क्या बोल रहा है, ये जो out of the night that covers me, black is the pit from pole to pole, I thank whatever gods may be for my unconquerable soul. ये जो रात जो मुझे कवर की हुई है, इतनी अंधेरी रात को जो मेरे को कवर की है, उससे भी मैं भगवान को धन्यवाद देता हूं मेरे इस आत्मा के लिए जिसके ऊपर कोई जीत नहीं सकता, ओके। इधर क्वेश्चन क्या है, what is the poet thankful for? इसका आंसर क्या लिखोगे? The poet is thankful for his unconquerable soul. Okay, what is the poet thankful for? The poet is thankful for his unconquerable soul. Next para, in the fell clutch of circumstances. Fell clutch मतलब विकेट ट्रैप, इधर आपके बुक में नीचे डेफिनेशन में दिया हुआ है। फेल क्लच मतलब विकेट ट्रैप ऑफ सर्कमस्टांसेस। कभी कभी कुछ कुछ चीजें हमारी जिंदगी में होती है जिसका कोई वजह नहीं बता सकते हम, इसको बोलते हैं फेल क्लच ऑफ सर्कमस्टांस। मतलब वो चीज हमारे आजू बाजू में जो चीजें होती है उसके हिसाब से ऐसी सर्कमस्टांसेस हमारे सबके लाइफ में आ जाती है। तो in the fell clutch of circumstance I have not winced nor cried aloud. Winced मतलब जब हमको कोई अचानक से कुछ दर्द होता है तो हम कैसे रिएक्ट करते हैं ना, ऐसे एकदम अकड़ जाते हैं थोड़ा सा, वो विंस बोलते हैं। नाई नॉ क्राइड अलाउड मतलब वो रोया भी नहीं और पीछे भी नहीं हटा ऐसा। तो जिंदगी ने उसके सामने जो भी सर्कमस्टांसेस मतलब जो भी परिस्थितियां लेके आया उसके ऊपर, उसके बावजूद भी वो कभी रोया नहीं, ना ही पीछे हटा। Under the bludgeonings of chance. Bludgeoning का मतलब क्या है? जब हम किसी को बार बार मारते हैं, जैसे अभी कोई कोई जब हम कभी कभी न्यूज में सुनते हैं किसी ने किसी को बहुत जोर से मारा कि वो मर ही गया, तो वो क्या करते हैं उसमें बहुत जोर से एक कोई ऑब्जेक्ट लेके बार बार किसी को मारते हैं, तो उसको ब्लजनिंग बोलते हैं। तो जो चांस मतलब जो हमारे जिंदगी में जो चीजें हो जाती है, हमको लगता है जो हो रही है वो जो चांस है कभी कभी हमको मार के जैसे लगती है। मतलब ऐसा लगता है यार ये तो मैंने ऐसा क्या किया था कि मुझे मेरे लाइफ में ऐसा प्रॉब्लम आया। तो ऐसे चांस के मार में भी my head is bloody, मतलब मुझे चोट तो लगी है लेकिन मैं झुका नहीं। बट अनबाउड, अनबाउड मतलब बाउ मतलब ऐसे हम झुकते हैं, तो अनबाउड मतलब हम नहीं झुके, ठीक है। ये जो चांस के पिटाई से जो मार मिली मुझे जिंदगी के सर्कमस्टांसेस से, उससे मेरे सिर में चोट तो जरूर लगी, मेरे को मेरा खून निकला, लेकिन मैं झुका नहीं, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन क्या है, which line show that the poet has suffered his hardships bravely. मतलब इसमें से कौन से लाइन दिखाते हैं कि वो पोएट के लाइफ में जो मुश्किल आई उसने बहुत ही स्ट्रेंथ से फेस किया। I have not in the fell clutch of circumstances I have not winced nor cried aloud, under the bludgeonings of chance my head is bloody but unbowed. ये चार लाइन दिखाती है कि पोएट को इतने मुश्किल के बावजूद भी उसने बहुत ही ब्रेवली अपने सर्कमस्टांस को फेस किया। Next, beyond this place of wrath and tears looms but the horror of the shade. ये सब मुश्किल के और रात मतलब गुस्से में, गुस्से के सर्कमस्टांसेस और जहां हमारे आंख से आंसू तक निकल जाते हैं। Looms but the horror of the shade, horror मतलब वो भय, भय एक डर, वो उसका सिर्फ एक डर बचा हुआ है। ये सब जो सर्कमस्टांसेस जो होके गए उसके बाद इसका सिर्फ एक परछाई बचा हुआ है। शेड मतलब परछाई। And yet the menace of the years, मतलब जैसे जैसे वो बुढ़ा होता जा रहा है, finds and shall find me unafraid, ये सब चीज फिर भी मुझे ना डरा हुआ पाएंगी। कितना भी मेरे लाइफ में मुसीबत, पोएट बोल रहा है मेरे लाइफ में कितनी भी मुसीबत आ जाए, कितना भी गुस्सा, कितना भी आंसू, कितना भी डर, और मैं कितना भी बुढ़ा होता जाऊं, तुम पाओगे कि मैं हमेशा I am always unafraid, मैं कभी भी डरा नहीं। तो that's his courage. तो इधर एक क्वेश्चन है, what is meant by the place of wrath and fears. Basically place of wrath and fears क्या है? ये जिंदगी हम जो जीते हैं दुनिया में, उसमें ये सब डिफिकल्ट सर्कमस्टांसेस जो हमारे लाइफ में आते हैं, that is this place of wrath and fears. Okay, now last paragraph, it matters not how strait the gate. ये जो वर्ड है स्ट्रेट, इसका मतलब है नैरो, नैरो या पतला, पतली गली बोलते हैं ना, पतली गली। तो पतली गली से जो गेट दिख रहा है उसको, it matters not how strait the gate, मतलब जिस गेट से उसको ये दुनिया से आगे वाली दुनिया में जाना मतलब कितनी भी मुसीबत फेस करके जानी हो, और कितना भी मुसीबत, मतलब किसी किसी के लाइफ में बिल्कुल भी मुसीबत नहीं होती ना, तो उनका जो गेट है वो बहुत ही चौड़ा गेट होता है, मतलब उनके लाइफ में सब आराम है, कैसा भी चलता है उनको। लेकिन किसी किसी के लाइफ में बहुत मुसीबतें आती है, तो उसको बोलते हैं कि स्ट्रेट गेट, मतलब बहुत ही पतले रास्ते से उनको निकल के जाना पड़ता है लाइफ में। तो how charged the punishments the scroll, how charged with punishments the scroll, इसका मतलब ऐसा है कि जब हम ये जिंदगी छोड़ के दूसरी जिंदगी में जाएंगे तो हमारे जो हमने इस दुनिया में जो काम किया उसका हिसाब किताब होगा, है कि नहीं? तो वो हिसाब किताब कहीं तो लिखा है, वो बोल रहा है। स्क्रोल मतलब पुराने जमाने में बुक्स की जगह स्क्रोल यूज किया जाता था, जो ये जानवरों के चमड़ी से बनाया जाता था स्क्रोल, ताकि वो बहुत अभी भी मिलते हैं स्क्रोल, पुराने जमाने में लिखे हुए स्क्रोल अभी भी मिलते हैं। तो वो कहना चाहता है कि मैंने लाइफ में बहुत गलतियां की होंगी, हाँ, और इसकी वजह से मेरे को बहुत पनिशमेंट भी मिलेगा, तो मेरे स्क्रोल में बहुत सारे पनिशमेंट्स लिखे भी होंगे। लेकिन वो क्या बोल रहा है, I am the master of my fate. Fate का मतलब क्या है? ऐसे हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको, हम लोग फेट को बोलते हैं हमारा तकदीर, तकदीर बोलते हैं, और हम बोलते हैं तकदीर हमारे बस में नहीं है। लेकिन ये क्या बोल रहा है, मैं मेरे तकदीर का मास्टर हूँ, I am the master of my fate, मतलब I am the master of my fate मतलब जो भी मेरे लाइफ में हो रहा है वो उसका रेस्पॉन्सिबिलिटी मैं ले रहा हूँ। I am the captain of my soul. Soul मतलब जो हमारा स्पिरिचुअल पार्ट है ह्यूमन बींग्स का, जो मरने के बाद हमारे शरीर से निकल जाता है, उसका कैप्टन वो है। इसका कहने का मतलब है कि वो अपने लाइफ के फुल कंट्रोल में है। He is not subject to anybody's control, he is responsible for whatever happens in his life. तो उसके लाइफ में जो भी सर्कमस्टांसेस आते हैं, he says I am responsible for it, वो किसी को ब्लेम नहीं कर रहा है। Okay, what does the poet have full control over? The poet has full control of his fate and his soul, means he decides how he is going to live his life, how he is going to use his life. अभी हम नेक्स्ट लेसन में, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे ये लेसन के क्वेश्चंस एंड आंसर्स। ओके, तो ये आप प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए और शेयर भी कीजिए, और जरूर जितना समझ सकते हो, जितना डीपली पोएम समझोगे उतना इजीली आपको आंसर करने के लिए इजी पड़ेगा क्वेश्चंस। कैसे भी क्वेश्चंस पूछे जाए पोएम से, अगर आप पोएम का मतलब समझ गए तो आप कैसे भी क्वेश्चंस आंसर कर सकते हो। ओके, चलो हम नेक्स्ट लेसन में, नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे ये पोर्शन वर्कशॉप। Okay, bye.